Hello guys, this is your YouTube channel market mover. देखिए, आज जिस स्टॉक के बारे में डिस्कशन करूंगा वो मेरा पहला रिव्यू होगा इस स्टॉक पे, और मेरी मानिए ऐसा स्टॉक आपने नहीं देखा होगा स्टॉक मार्केट पे। हाल ही की लिस्टिंग है, आप भली भांति इस स्टॉक से परिचित हैं, बट आज इस स्टॉक की पूरी डिटेल्स लेके जाइएगा मेरी वीडियो पे, मैं आपको पूरी डिटेल्स देने वाला हूँ। स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप किसी भी स्टॉक को पूरी तरीके से जांच परख ले तभी इन्वेस्टमेंट कीजिए। देखिए, स्टॉक मार्केट गैम्बलिंग नहीं है। स्टॉक मार्केट एक ऐसा जगह है जहां पे आप बैंक एफडी से शायद सेवन परसेंट, सेवन परसेंट मैंने बहुत किया कह दिया, six point six percent, six point five percent, जो भी हो ओवरऑल सेवन परसेंट सारे बैंकों का अगर देखा जाए तो आपको मिलता है एफडी पे, चाहे जो भी कीजिए, एम आई एस कीजिए, जो भी कीजिए, आपको six point five seven percent. But stock market एक ऐसा जगह है जहाँ पे आप साल भर में 25 से 30 परसेंट तक की रैली, 25 से 30 परसेंट का गेन यहाँ से निकाल सकते हैं। ये है स्टॉक मार्केट और इसी दृष्टिकोण से आपको देखना चाहिए आपके पैसे को, आपको ऐसे नहीं सोचना चाहिए। जी हाँ, कुछ ऐसे ग्रोइंग स्टॉक है जो आपके पैसे को hundred percent, two hundred percent, three hundred percent एक एक साल में कर देता है, वो अलग बात है। बट आपको और आपकी जो इच्छाएं होनी चाहिए वो स्टॉक मार्केट पे क्वालिटी वाले स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट करके 25 से 30 परसेंट का हर साल रिटर्न्स अगर लिया जाए तो इस सी ए जी आर से भी आप एक लाख रुपए से 20 सालों में एक अच्छा फंड तैयार कर सकते हैं, वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। बट आज इस वीडियो पे इस स्टॉक का नाम देख के नहीं जाइएगा, वर्चुअली डेट फ्री नहीं है, पूरी डेट फ्री कंपनी है, तगड़ी मैनेजमेंट है, बड़ा ब्रांड का नाम है इस स्टॉक के पीछे। नाम देख के नहीं जाइएगा, मेरी यही रिक्वेस्ट होगी। मेरी हर वीडियोस पे आपको डिटेल्स मिलती है, इस पे भी मिलेगी। देखिए, none other than H D F C asset management company के बारे में मैं बात कर रहा हूँ और ये कंपनी आने वाले टाइम में और भी ग्रोइंग करेगी। इसका ब्रांड नेम किसके साथ जुड़ा हुआ है, एच डी एफ सी के साथ में, ठीक है। एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, mutual fund security exchange board of India, और ये डेट वगैरह सारी चीज़ें दी गई है। H D F C trustee company limited has been appointed the company to act the investment managers of H D F C mutual funds, ठीक है। ये सिर्फ अपना म्यूचुअल फंड नहीं, और भी फंड्स को ये मैनेज करती है और इसके रिगार्डिंग इनकी फील दी जाती है और बहुत सारे काम हैं। मैं आपको सिर्फ सबसे पहले काम ही बताता हूँ। देखिए, the company offers a large suite of saving and investment products across the asset classes which provide income and wealth creation opportunity to its customer. तो क्यों नहीं जाएंगे इनके पास। It also provide portfolio management and segregated account services including इंक्लूडिंग बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं इतना डिटेल्स पे जाऊंगा तो आ, हो सकता है थोड़ी सी ज़्यादा लंबी हो जाए वीडियो। एडवाइजरी सर्विसेज है, high end net worth individuals है, फैमिली ऑफिसेस है, डोमेस्टिक कॉरपोरेट्स है और provident funds and domestic and global institutes में। तो बहुत बड़ा ब्रांड है एच डी एफ सी का। नाइनटीन नाइन्टी नाइन में incorporated H D F C asset management company limited public public limited under the companies act 1956 के हिसाब से। The company operates a joint venture between the housing development finance corporation, जो इनकी पेरेंट company है H D F C housing development finance corporation and standard life investment. H D F C is one of the leading housing finance company. H D F C group has emerged as a recognised financial conglomerate in India. मतलब फाइनेंस की कॉन्ग्लोमेरेट, मतलब फाइनेंस एक सेगमेंट पे नहीं है, in presence of housing, housing finance, banking, life and non life insurance, asset management, real estate funds, education finance, इतने सारे फाइनेंस की कैटेगरीज है। मैंने इतनी लंबी लंबी बातें की, क्या इसका डेटा ऐसा कहता? तो जी हाँ, स्टॉक जब लिस्ट हुआ था सत्रह सौ रुपये पे लिस्ट हुआ था, 2018 की लिस्टिंग है, सिर्फ और सिर्फ दो ही साल हुआ है इसका, अभी दो साल कंप्लीट भी नहीं हुआ। जी हाँ, दो साल कंप्लीट होने वाला है, सत्रह अगस्त को ये दो साल कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए स्टॉक पे गिरावट आई थी जो तेरह सौ का, जो कि मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ये नेक्स्ट थर्टीन हंड्रेड पे दिखेगा आपको और कभी भी, ऐसा मुझे लगता है। और गारंटी वाली वर्ड्स तो मैं इस्तेमाल करता नहीं हूँ। अगर ये तेरह सौ पे दिखती है तो ये अपॉर्चुनिटी मानिएगा। इवन ये टू थाउजेंड पे भी अगर दिख जाता तो इसे एक अपॉर्चुनिटी मानिएगा। इस स्टॉक को ग्रैब कीजिएगा, किसी भी लेवल पे बाइंग करने वाला स्टॉक है। आप सोच के देखिए कि फोर थाउजेंड के आसपास में गया हुआ स्टॉक टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास में मिल रहा, अगर ये दो हज़ार पे मिल जाए तो ये अपॉर्चुनिटी मानिएगा। क्यों? क्योंकि देखिए इसकी जो फंडामेंटल्स है वो बहुत ही तगड़ी, बहुत ही ज़बरदस्त है। ऐसे फंडामेंटल वाले स्टॉक अगर किसी भी चैनल पे, यूट्यूब की किसी भी चैनल पे आपको अगर दिखाया जा रहा है, रिकमेंड किया जा रहा है, तो डेफिनेटली इस चैनल भी बहुत अच्छा होगा। ये मैं, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं रख रहा हूँ, ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए, आपका डिसीजन होना चाहिए, आपका सिलेक्शन होना चाहिए कि कौन सी जगह पे कैसी चीज़ें दिखाई जा रही है। इस चीज़ को आपको समझना होगा, हमारे बोलने से कुछ भी नहीं होगा। पचास हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड पचास के आसपास में, रिटर्न ऑन इक्विटी पैंतीस के आसपास में, सेल्स ग्रोथ टेन परसेंट से ग्रो कर रही है।
डिविडेंड दे रही है company 1.19 परसेंट, मतलब लगभग लगभग 22 से 24 रुपये का डिविडेंड आपको मिलने जा रहा है हर साल इस प्राइस पे। और देख लीजिए प्रमोटर्स की होल्डिंग गिरवी नहीं क्यों रखी जाएगी। और डेट फ्री company इतनी इतनी बेहतरीन company है, डेट फ्री है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ बेहतरीन, तो मैं आपको शब्दों से नहीं, आपको आ, आपको प्रूफ से मैं आपको ये चीज़ दिखाऊंगा। देखिए company का 2017 में 400 करोड़ की सेल और ये 400 करोड़ की सेल, दोनों ही जगह पे 400 करोड़ की सेल है। बट देखिए company का प्रॉफिट हर साल ग्रो कर रहा है। ये कैसे ग्रो कर रहा है आप सोच के देखिए। 400 करोड़ की सेल 2017 में भी थी और 400 करोड़ की सेल आपको जून क्वार्टर में भी थी। बट नेट प्रॉफिट देखिए 180 करोड़, 190 करोड़ से ज़्यादा। और ये ग्रोइंग देखिए किस हिसाब से हुई है, ऐसे ग्रो की है company, ऐसे ग्रो की है, देख लीजिए, ठीक है। 300 करोड़ की प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो ये प्रॉफिट आ कहाँ से रहा, देखिए इनका अदर इनकम देखिए किस हिसाब से बढ़ रहा, देख लीजिए 80 करोड़ की प्रॉफिट जनरेट की है पिछले क्वार्टर पे, मतलब जून क्वार्टर पे। तो ये एक बहुत बड़ा साइनिंग स्टॉक हो सकता है आने वाले पाँच से दस सालों के लिए। बाकी सारी चीज़ें इसकी बहुत अच्छी है। इस साल इस स्टॉक ने ऐसा कमाल नहीं किया, बट पिछले साल इसने डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी दिखाई थी, मतलब आपके पैसे को लगभग डेढ़ गुना कर चुका था। 2016, 17, 18, 19, 20 का ये परफॉर्मेंस है। टोटल एसेट इनका 4000 समथिंग के पास पहुंच चुका है और company के पास लाइबिलिटी और बोरोइंग बोल के कुछ भी नहीं है। आप देख लीजिए बोरोइंग नहीं है इनके पास, उधार कुछ भी नहीं है। बहुत तगड़ी मैनेजमेंट है। और मैनेजमेंट की अगर हम लोग देखेंगे मैनेजमेंट का क्या रोल रहा है company पे, और देखिए net cash flow March quarter पे ही पॉजिटिव में आ गया था company 26 करोड़ की। ये एक बहुत बड़ा साइनिंग है। नेट कैश फ्लो किसी भी company का पॉजिटिव हो तो बहुत अच्छी बात है, ऐसा नहीं है कि नहीं है तो बहुत बुरी company है, ऐसा नहीं सोचना, हर पैरामीटर को देखना। 2018 से 2019 का क्वार्टर है और यहाँ पे हम लोग और एक चीज़ देखेंगे आ, company का, एक मिनट, जी हाँ, company अपने एक्सपेंसेस पे कितना ध्यान दे रही है। तो देखिए 2016 में ये 775 करोड़ की एक्सपेंसेस करती थी, ये देखिए ये पैरामीटर, फिर 700 करोड़ की, 800 करोड़ की, देखिए धीरे धीरे करके थोड़ा सा इन्होंने अपने आप को मैनेज किया, अपने खर्च को। तो ये होता है एक बेस्ट मैनेजमेंट क्वालिटी। देखिए सेल्स उतना ही हुआ, 2000 करोड़ की सेल्स हुई है, बट एक्सपेंसेस देखिए कितना कम किया इन्होंने।
ये देखिए कंपेयर कंपेरिजन देखिए 2000 करोड़ की सेल्स 2019 में भी थी और 2020 में भी थी, बट एक्सपेंसेस देखिए कितना 300 करोड़ की, ये सीधे सीधे प्रॉफिट पे कैलकुलेट होगी। क्यों प्रॉफिट पे कैलकुलेट हो रही है? अगले बार इन्होंने 1300 करोड़ की प्रॉफिट जनरेट की थी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो कि काम करने के बाद आता, ये 1600 करोड़ हो गई। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट लगा मुझे, जो मुझे लगा कि आपको दिखाना चाहिए। अभी मैं एक कैलकुलेशन दिखाता हूँ जो कि आपको समझ में शायद ना आए, फिर फिर भी आप ज़रूर देखिए। आपका एक लाख रुपया अगर स्टॉक का 25 परसेंट के सी ए जी आर से भी चलता है तो क्या कर सकता है। देखिए कैलकुलेशन है, एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट आने वाले 20 साल के लिए, एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट आने वाले 20 साल के लिए सिर्फ और सिर्फ 26 परसेंट की सी ए जी आर, जो कि वही मैंने बताया कि अगर स्टॉक मार्केट में 26 परसेंट के हिसाब से, जो कि एच डी एफ सी का बहुत बड़ा ट्रैक रिकॉर्ड है 25 से 24 परसेंट का, और H D F C M C भी उसी ग्रुप की कंपनी अभी हाल ही की लिस्टिंग है और एसेट मैनेजमेंट की काम करती है, जो कि आने वाले टाइम में और भी ग्रो हो सकता है। इस पर 26 परसेंट का अगर मैं सी ए जी आर के साथ ये देखता हूँ तो आप सोच नहीं सकते हैं कि आपका पैसा कितना हो सकता है, आप सोच नहीं सकते। आप यहाँ पे देख लीजिए एक्सपेक्टेड अमाउंट कितना है, आप खुद कैलकुलेट कीजिएगा और हमें बताइएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, आ, ये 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 एक्चुअल में ऐसा ही इन्वेस्टमेंट किया जाता है और ऐसे ही पैसे बनते दिखते हैं मार्केट में। अगर आपने अभी तक इस चीज़ को नहीं समझा होगा तो ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी हो रही है कि इन्वेस्टमेंट नहीं एच डी इन्वेस्टमेंट नहीं स्टॉक मार्केट पे ट्रेडिंग करना, इन्वेस्टमेंट करना है स्टॉक मार्केट पे। तो ये स्टॉक बहुत खरा उतरता है। मैं फिर भी एक डिस्क्लेमर के तौर पे, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स पे भी दिया जाता है, आप अपने हिसाब से डिसीजन लेने के बाद स्टॉक पे बनिएगा, तब आपको कॉन्फिडेंस ज़्यादा होगा, या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही स्टॉक पे बनिएगा। एक लंबे समय के लिए बनिएगा। स्टॉक की क्वालिटी इतनी ज़बरदस्त थी, इसीलिए मैंने रिव्यू किया और आपके सामने प्रेजेंट किया। ये हमारा काम है, आपको सजेस्ट करना हमारा काम नहीं है। ये तो आपका डिसीजन होना चाहिए कि हमें कौन से स्टॉक पे पैसे लगाने हैं, क्योंकि स्टॉक मार्केट पे स्टॉक तो बहुत सारे हैं, सिलेक्शन आपको करना है, पैसे आपको लगाने हैं। तो ये चीज़ समझिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.